हेलो फूडीज़, आपका स्वागत है Cook With Sonia में। और आज मैं बहुत ही इजी और टेस्टी बर्गर की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जो कि आप घर पे ही बहुत ही इजी बना सकते हो। तो चलो मसाले बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन गरम करते हैं, उसमें डालेंगे तो एक दो चम्मच ऑयल और उसमें डालेंगे ज़ीरा। ज़ीरा चटक गया, उसमें हम क्रश किया हुआ लहसुन डालेंगे। साथ ही साथ हमने प्याज कट कर लिया है और हरी मिर्च। तो लहसुन मैंने डाल दिया। तो ये जब तक कि थोड़ा सा इसको सॉफ्ट हो जाए, यानी कि अपना ये फ्लेवर तेल में छोड़ दे, उसी के साथ हम सारे के सारे प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा, बस थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। जब तक ये फ्राई हो रहा है, चलिए मसाले भी ऐड कर देते हैं। मसाले में मैंने ज़ीरा ले लिया, धनिया पाउडर, हल्दी, अमचूर पाउडर, सौंफ पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और सबको अच्छे से थोड़ा सा पानी ऐड किया और अच्छे से फ्राई कर लिया। और ये देखिए हमारे मसाले एकदम लाजवाब तैयार हैं। और अब चलिए हम जो आलू है, आलू को हमने बॉईल करके पहले से ही रखा हुआ है और उसको मैश भी कर लिया। तो अब हम इसमें अपने मैश किए हुए आलू ऐड करेंगे, क्योंकि हमारे मसाले बिल्कुल अब तैयार है, भुन चुके हैं, बहुत अच्छे से खुशबू भी आ रही है। तो आलू हमने ऐड कर लिया है और इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा और पका लेंगे इस गैस पर और थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डालेंगे ऊपर से और अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे। और अब चलिए हमारा आलू तैयार है स्टफिंग के लिए। और अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर, यानी कि बर्गर को स्टफिंग की ओर। तो चलिए फिर हम उसी में ऑयल फिर से ले लिया है एक से दो चम्मच और उसमें हम हरी सब्जियों को पका लेंगे, जैसे कि शिमला मिर्च और टमाटर। और इन सबको हम मैंने लंबे लंबे में काट कर लिया है और इसमें हम थोड़ा सा नमक, हल्दी और अमचूर पाउडर और गरम मसाला, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर, अजवाइन पाउडर, सारे मसाले मिक्स कर दिए ताकि इसमें से एक चटपटा सा टेस्ट आ जाए। और चलिए हाँ, धीरे धीरे हम इन मसालों को 50 परसेंट कुक कर लेते हैं। और इस तरह से पका लोगे ना तो आपके स्टफिंग में जो है बिल्कुल भी मसालों का या फिर सब्जियों का जो है फ्लेवर कच्चापन नहीं आएगा।
तो अब चलिए काट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कितने सारे बर्गर लिए हैं। I know I know मेरे यहाँ बर्गर पार्टी होने वाली है आज। तो चलिए अब एक करके सारे बर्गर्स को कट कर लेते हैं। आप तो सोच रहे होंगे कि कहीं मैंने दुकान तो नहीं खोला। नहीं नहीं, दुकान बिल्कुल नहीं खोला है। बस आज सबका मन था सबको बर्गर खाने का, तो मैंने बना दिया। मेरे यहाँ अक्सर ये बर्गर पार्टी होती रहती है। तो बस उसी के साथ हम इसमें डालेंगे बटर। ये मेरा होममेड बटर है और अब मैं इसमें सारे के सारे बर्गर पाव में बटर पहले लगाने वाली हूँ। ये देखिए बटर बिल्कुल तैयार है, लग चुके हैं पाव में बहुत अच्छे से। और इसके साथ ही साथ अब हम इसमें हमारा होममेड जो है वो डालने वाले हैं चटनी। I know friends, इसमें हम बर्गर में आ, बर, या तो बर्गर सॉस डालते हैं या फिर केचप डालते हैं। I know, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो don't worry, आप निश्चिंत हो जाइए, बेफिक्र हो जाइए, क्योंकि हम बहुत ही स्पेशल रेसिपी डालने वाले हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर ये डाल करके आप बर्गर बनाते हैं, आपकी रेसिपी बहुत टेस्टी बनेगी, बहुत ही अमीर लगेगी खाने में। तो ये मैं डाल रही हूँ इमली की चटनी, जो कि मेरा होममेड है। और सारे के सारे बर्गर पाव में हम जो है इमली की चटनी स्प्रेड कर देंगे। तो बस ये देखिए सारे के सारे बर्गर में मैं इमली की चटनी स्प्रेड कर रही हूँ इस तरह से। और अब तैयार हो चुकी है। और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने आलू का मसाला बनाया था ना, बस अब उसकी टॉपिंग करेंगे। तो अब हम इसमें मसाले की मसाले भी लगा देते हैं जो आलू का मसाले थे। तो इस तरह से हम सारे पाव में मसाले लगा देते हैं आलू का। तो बस इस तरह से एक पे लगाया, फिर दूसरे पे लगाया। चलिए सारे के सारे तैयार हो चुके हैं हमारे जो बर्गर है उस पर मसाले बहुत अच्छे से लग गए हैं। और अब इसमें हरी सब्जियों का टॉपिंग तैयार करते हैं। तो जो फ्राई किया था ना हरी सब्जियां, बस उससे एक एक करके इस पर आप रखते जाइए और इसको सजाते जाइए। आपकी मर्ज़ी, आप जितनी सब्जियां डालना चाहो उतनी डाल सकते हो। फ़िलहाल मैं जो है खीरा मैंने ले लिया है और साथ ही साथ मैंने इसमें थोड़ा सा जो है वो प्याज डाला है और सबको अच्छे से सारी हरी सब्जियों को डाल करके अच्छे से इसको पैक कर दीजिए। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा ना चीज़ भी डाल सकते हो, जिससे आपका बर्गर ना थोड़ा चीज़ी चीज़ी हो जाएगा, बहुत अच्छा लगेगा खाने में। तो अगर है तो डालिए, नहीं है तो आप मेरी तरह इस तरह से सिंपल भी तैयार कर सकते हैं। आज मैं आपको सिंपल ही तरीका से बता रही हूँ ताकि आप जब चाहो तब आप ये बर्गर बना सकते हो और इन्जॉय कर सकते हो। तो सारी सब्जियों को चलिए बर्गर पाव पे इस जो है स्टॉपिंग कर देते हैं और इसको पैक कर देते हैं। और उसके बाद हम इसे बटर डाल करके हल्के हल्के इसको सेक लेंगे।
तो ये देखिए हमारे बर्गर पाव सारी सब्जियों में कितनी अच्छी लग रही है देखने में। यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। अब चलिए ये बिल्कुल तैयार है और चलिए अब गैस की तरफ़ और हम एक गैस पे डालेंगे, रखेंगे जिसमें हमने मसाले बनाए थे ना, बस उसी में हम और थोड़े थोड़े मसाले डाल देते हैं और उसमें मैं बटर डाल रही हूँ, उसमें हम डालेंगे अपने सारे स्टफिंग किए हुए पाव और बस हल्का हल्का हम सबको सेक लेंगे। और जब तक ये हमारे सेक रहे हैं, आप इसे धीमी आंच पर ही सेकें ताकि अच्छे से ये सिक पाए और इस जितने भी हमारे मसाले हैं इसमें इसमें अच्छे से स्प्रेड हो सके और मसाले जले भी ना। तो बस ये देखिए सारे के सारे पाव रेडी है। तो चलिए अब हम इसे कर लेते हैं प्लेटिंग और निकाल लेते हैं, सर्व कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसको सर्व करते हैं क्योंकि अब हमारा बर्गर बिल्कुल टेस्टी टेस्टी रेडी है। बहुत ही यमी लग रहा है देखने में, साथ ही साथ खाने में भी उतना ही टेस्टी है। ये देखिए फ्रेंड्स, आ गया बर्गर, पंद्रह मिनट में तैयार है। मैं ऊपर से डाल रही हूँ इमली की चटनी। तो इस तरह से आप भी इंजॉय कीजिए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल घंटी को ज़रूर बजाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।